तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी एक ब्रांडिंग टेक्निक के बारे में जो आपको हेल्प करेगी आपके लोकल एरिया में आपका रीच बढ़ाने में या फिर आपके लोकल एरिया में आपकी पॉपुलैरिटी बढ़ाने में। बिलीव मी, जेएफएम में यानी जनवरी फरवरी मार्च में ऐसी ब्रांडिंग एक्टिविटी बहुत ज्यादा काम आती है मैनेजर्स को, क्योंकि पता है कई मैनेजर्स को ऐसा लगता है कि यार मेरे लोकल एरिया में कोई मुझे जानता ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं है यहां मेरा ऑफिस है, मेरे एरिया में किसी को पता नहीं है कि मैं उनको इन्वेस्टमेंट करने के लिए हेल्प करवा सकता हूं या फिर उनको एक बेहतरीन करियर अपॉर्चुनिटी दे सकता हूं। तो ऐसा मैं क्या करूं जिससे मेरे लोकल एरिया में मेरी पॉपुलैरिटी बढ़ जाए। तो I am sure इस वीडियो के टाइटल को पढ़ के आपको अब तक समझ में आ ही गया होगा हम किसके बारे में बात करने वाले हैं, राइट? यस, हम Laundry Wala के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, वही Laundry Wala जो हमारे कपड़े इस्त्री करके देता है, आयन करके देता है। कई Laundry वाले ऐसे होते हैं जो घर पे भी इस्त्री किए हुए कपड़े या आयन किए हुए कपड़े डिलीवर करते हैं और घर से पिकअप भी करते हैं, राइट? और कई Laundry वाले ऐसे होते हैं जहां पर हमें अपने कपड़े जाके देने पड़ते हैं। लेकिन बिलीव मी, ये जो सोर्स है ना, ये बहुत ही प्रोडक्टिव सोर्स है, क्योंकि जितने भी Laundry वाले होते हैं ना, वो अपने कस्टमर्स को काफी अच्छी तरह से जानते होते हैं और उनके कस्टमर्स भी उस Laundry वाले को काफी अच्छी तरह से जानते हैं। तो इस Laundry वाले की मदद से हम एक ऐसी बेहतरीन ब्रांडिंग एक्टिविटी को एग्जीक्यूट करने वाले हैं जिससे हमारा नाम हमारे लोकल एरिया में पॉपुलर हो जाए। जी हाँ, एटलीस्ट लोगों को पता चले कि हम क्या करते हैं, कौन सी कंपनी में काम करते हैं, किस तरह से लोगों को हेल्प कर सकते हैं। तो ये एक्टिविटी एग्जीक्यूट कैसे होती है, आइए इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आपको आपके लोकल एरिया में कम से कम पांच या छह ऐसे Laundry वालों को कनेक्ट करना पड़ेगा, यानी ढूंढने पड़ेंगे ऐसे पांच या छह Laundry वाले हमारे, अ, you know society के आसपास, रेसिडेंशियल सोसाइटी जो होती है उसके आसपास, या फिर हमारे बिल्डिंग के आसपास कहां पर है। और इनके साथ आपको टाई अप करना बहुत ज्यादा जरूरी है। टाई अप कैसे करेंगे? देखिए, कई Laundry वालों को आपने देखा होगा कि जो इस्त्री किए हुए कपड़े जो होते हैं ना, आयन किए हुए, ये कैसे डिलीवर करते हैं। कई हाउस होल्ड में मैंने देखा हुआ है कि कोई एक कपड़ा दे देते हैं, उसमें उन्होंने वो लपेट के इस्त्री के कपड़े डिलीवर कर देते हैं। कई जगहों पे न्यूज़पेपर में भी लपेट के दे देते हैं, राइट? तो हमें इन Laundry वालों को अप्रोच करना है और इनको बोलना है कि हम आपको एक काफी बेहतरीन एनवलप्स प्रोवाइड करेंगे जिनमें आप कम से कम पांच या छह कपड़े आराम से रख पाओगे। और इन एनवलप्स में अगर आप इस्त्री किए हुए कपड़े अपने क्लाइंट्स को दोगे ना, तो आपका इंप्रेशन बहुत ज्यादा अच्छा पड़ेगा। और ये जो एनवलप्स है हम आपको फ्री में देंगे। जी हाँ, आपको कोई खर्चा करने की जरूरत नहीं है। तो अगर ऐसा कोई ऑफर सुनता है तो कौन इस्त्री करने वाला या फिर कौन Laundry वाला मना करेगा, है ना? लेकिन इसमें हमारा बेनिफिट क्या है पता है? ये जो एनवलप हम बनाने वाले हैं ना, इस पे हम अपना ब्रांडिंग करेंगे। जी हाँ, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में मैंने ऐसे कई सारे स्मार्ट मैनेजर्स को देखा हुआ है जिन्होंने इन एनवलप्स पे अपनी एडवर्टीजमेंट को प्रिंट किया है। कई मैनेजर्स ने इस एक्टिविटी को बिजनेस के लिए यूज किया है, कई मैनेजर्स ने इस एक्टिविटी को recruitment के लिए भी यूज किया हुआ है। बिलीव मी, दोनों कंडीशंस में काफी अच्छा रिजल्ट मिला हुआ है। सो बेसिकली जो एनवेलप्स होते हैं ना, वो कुरियर साइज के होते हैं, यानी आपने वो ग्रीन कलर के बड़े एनवेलप्स देखे होंगे, राइट? तो उन्हीं एनवेलप्स को वो खरीद के प्रिंट करते हैं और इन Laundry वालों को जाके देते हैं। तो आई अंडरस्टैंड आप क्या सोच रहे हो, ये प्रिंटिंग का, ये खरीदने का खर्चा कितना आता है। ऑन एन एवरेज जहां तक मुझे पता है, ये जो एनवलप्स है इसको खरीद के प्रिंट करने का जो टोटल कॉस्ट है that comes to around three to five rupees depending on the city. हाँ हाँ ऑफ कोर्स अगर आप इसको बल्क में खरीदते हो, बल्क में प्रिंट करते हो तो राइट। लेकिन ये एक्टिविटी को अगर आप आपके you know local area में पांच या छह लॉन्ड्री वालों के साथ एग्जीक्यूट करोगे ना, और आपके एनवेलप्स हर घर में जाएंगे, हर घर में आपका मैसेज जाएगा, तो बिलीव मी इससे बहुत ही पॉजिटिव इफेक्ट होता है और ब्रांडिंग एक्टिविटी तो बहुत अच्छी तरह से हो जाती है। क्योंकि ये जो एनवेलप्स होते हैं ना, इनका शेल्फ लाइफ काफ़ी अच्छा होता है। शेल्फ लाइफ समझते हो ना, मतलब कितनी देर तक ये एनवेलप्स किसी के घर पे रहते हैं या कितनी देर तक इन एनवेलप्स को यूज किया जाता है, उसको बोलते हैं शेल्फ लाइफ। कई बार ऐसे भी लोगों को मैंने देखा हुआ है कि एक ही एनवेलप को मल्टीपल टाइम्स यूज करते हैं। जी हाँ, अगर आज लॉन्ड्री वाले ने कुछ कपड़े डाल के उनको डिलीवर किए हैं तो दूसरे तीसरे दिन उसी एनवेलप में नए कपड़े डाल के इस लॉन्ड्री वाले के पास वापस आते हैं। दैट मीन्स इस एनवेलप का शेल्फ लाइफ जो है वो कम से कम तीन दिन से पांच दिन का होता है। और तीन या पांच दिनों तक अगर ये एनवेलप किसी के घर पे रहता है, कंटिन्यूअसली लोग उस एनवेलप को देख रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं कि क्या लिखा है उस पर, ऑटोमेटिकली you know लोग आपको जानना शुरू कर देते हैं। एंड बिलीव मी, इस तरह से जब एक्टिविटी होती है ना, एक्चुअली फोन की रिंग बजती है। क्योंकि अगर आप इस एक्टिविटी को लीफलेट डिस्ट्रीब्यूशन से कंपेयर करोगे ना, तो I know दूसरे दिन क्या होता है, सिर्फ हम राह देखते हैं फोन की घंटी बजने की और कोई घंटी नहीं बजती है, कोई लीड नहीं मिलता है, राइट। लेकिन ऐसी टाइप की अगर आप ब्रांडिंग एक्टिविटी करोगे तो I am hundred percent sure ये आपको लीड जनरेट करने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। तो I am sure ये ब्रांडिंग एक्टिविटी आपको काफी ज्यादा अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और अगर आपको ये सीखना है कि बल्क में अपनी टीम में एजेंट्स को कैसे रिक्रूट किया जाता है या Mass Recruitment Strategies को कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है, तो आपको मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम को जरूर रजिस्टर करना चाहिए, जिसका नाम है how to mass recruit agents. ये सिर्फ चार दिन का ट्रेनिंग प्रोग्राम है, पंद्रह जनवरी से शुरू हो रहा है और अठारह जनवरी तक चलेगा। हर रोज दोपहर को सिर्फ एक घंटा, यानी दो से लेके तीन। इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में मैं ये तो बात करने वाला हूं कि आप अपनी टीम में बल्क में किस तरह से एजेंट्स को रिक्रूट कर सकते हो, लेकिन उसके साथ साथ मैं एक ऐसी स्ट्रैटेजी भी शेयर करने वाला हूं जिसको इंप्लीमेंट करने के बाद आपकी टीम में आज जितने भी नेगेटिव एजेंट्स हैं ना, इनएक्टिव हो चुके हैं, उनको आप फिर से एक्टिव कर पाओगे। सोचो इसका कितना पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा इस जेएफएम में, कितना ज्यादा बिजनेस आप जनरेट कर पाओगे, राइट। तो इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को बिल्कुल भी मत मिस कीजिएगा। इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में रजिस्टर करने के लिए आपको व्हाट्सएप पे सिर्फ हाई और अपना नाम लिख के भेजना है। मैं सामने से सारी डिटेल्स आपको सेंड कर दूंगा रजिस्ट्रेशन लिंक के साथ। मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine seven one four double nine one double six one. मैं फिर से रिपीट करता हूं, nine seven one four double nine one double six one. इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को आज ही रजिस्टर कीजिए क्योंकि काफी ज्यादा लिमिटेड सीट्स है और दिन बहुत ज्यादा कम बचे हुए हैं। See you in the training program.